जै माताजी मित्रों, आप सर्वेनू अमारी योट्यूब चैनल गुज्जु वारता एन कथामा हार देख स्वागत छे, मित्रों चो तमने अमारा वीडियो पसंद पड़ता होई, तो लाइक करो, अमारी चैनले सब्सक्राइब करो, जेथे करिने तमे अव नवा अपडेट् मित्रों, तमे सवत जानों छो, के जे श्री गणेश छे, एनी हम्मेसा जमणी बाजु सुन्ड होई छे, परन्तु भारत मा भागिये जोवा मरता डाबी सुन्ड वाडा गणपती नू मंदिर, के जे गुज्रात ना उन्जा स्थीत छे, तो आपड़े ए वीशे नी माहेते अने एवा गणेश ना दर्शन आ वीडियो थाकी करेशूं, गुज्रात मा प्रक्यात एवा श्री गणपती दादानू मंदिर मेसाना जिल्लाना उन्जा थी, मातर चार किलोमिटर ना अंतरे, पुष्पावती नदीना किनारे आवेल, एठोर मा भव्य मंदिर अने सिल्प कलाना नमुना रूप आ मंदिर स्थीत छे, आ मंदिर मा बिराजमान श्री गणपती दादानी मूर्ती नी स्थापना आरस के अन्य कोई धातुनी मूर्ती ना थी, परन्तु रेणू एटले के माटी माथी बनावेल छे, आ प्राचीन मूर्ती ने सिंदूर नो अने घीनो ल कलाना श्री गणेस मंदिर विशे विविद दन्त कथा प्रचली छे, आ घणपती मंदिर ना परिसर मा जमणी बाजुए धडी गहेलू प्राचीन विष्णू मंदिर आवेलू छे, जेनी मूर्ती मा अस्तित्वमान थी, कहवाई छे के वन लख्यो पन तद्दन साचो इति एतले दन्त कथा, त्यारे आ मंदिर साथे जोडायल पन दन्त कथा, प्रामाने आ मंदिर मा प्रस्थापित प्रती मा पांडव योगनी छे, प्राचीन समेमा स्वोलंकी राजवियो अवा नवार एठोर आवीने पुजन अर्चन करता, अने महान कारियेना शुभारंब प् आ मंदिर साथे संकडायली दन्त कथा, प्राचीन गाल मा देवोना लगना होवा थी, देवी देवताओनी जान जोडाय हती, परन्तु वाकी सुन्द वाडा अने दूंदाला गणेज जी तेमना विचित्र देखावने कारणे, तेमने एमने आमंत्रन नोतो आपियो, एठो आनमा जोडायल तमाम रथ भागी गया, आ घटना बन्वानो कारण समझाता देवो ए गणेज जीने मनाववानो संकल्प करियो, अने पोताना गोडा वडत बांधीने ते 30 करोड देवी देवताओ पुष्पावती नदीने किनारे आभिया, अने पूजन अर्चन करी गणे जीने प्रसंण करिया, आ प्रसंगे एठोर ना तरावना किनारे गोठ वेची हती, आजे आ दंत कथाना भागरूपे गोठीव तडाओ तेने केहवामा आवे छे, अने घोडा, बडद, बांध्या हता तेने गमानियो तडाओ, एम बन्ने तडाओ हाल गाम्मा मौजुद छ आ सिवाई नदी किनारे ते 30 करोड देवताओनू नानकडु मंदिर आवेलू छे, देवराज इंद्रना लगना होई, शीव परिवार पन जानमा जोडायो हतो, जान उत्तर दरफ जै रही हती, त्यारे भारे कायावाडा गणेजी वदू चाली न शके तेम होवा थी, भग व्युदपत्ती थाई होवानू मनाई छे, गणेज जी एठोर रोकाया, शीव जी, पार्वती, अने कार्तिकेजी जी जानमा आगर चालिया हता, परन्तु थोडे दूर गया बाद, माता पार्वती जीने, पोताना दिक्राने मुकीने, जानमा जवानी अनिच्छा थता, त जान आजे, उम्या माता जीनू स्थानक छे, जान आगरवदी, तो पोताना भाई, अने माता वगर, आगरवदवानू न गमता कार्तिकेजी, सिद्ध पूर खाते, रोकाया गया हता, जान आजे पन, कार्तिकेजीनू मंदीर हयात छे, जारे उत्तर गुज्रातना लोको, सा अने मंदी स्थापनाना अभ्यासु डौक्टर अम्रुत पतेला मत अनुसार एठोर ना आघणेसनु मंदीनु निर्मान कोणे करियु हसे तेना कोई पूरावा मरता नथी। तेनु प्रमान आपता कोई शीलालेक के आधार्भूत कथापन उपलब्ध न थी। परंतु मोर्ती विधान तथा असल मंदीरने स्थापत्य शैली जोता आ मंदीर 11 मी सदीमा निर्मान पामियु होवानु अनुमान करी शकाई छे। विक्रम समन 306 मा अलाउदीन खिलजी आक्रमन करीने उत्तर गुजरातना मोटा भगना मंदीरोनो द्वस्त करियो हतो। ते वेडाये आ मंदीरना यक्षो, गंधर्वो, देवी-देवियो, किन्नरो, कोचको, नस्तर, वगिरे सहित तमाम भागोने खंडिट कराया हता। परन्तु आजे पन आ गणेज जी डाबी सुन्ट वाडा छे। अने तमाम भावी भगतो खुब आस्था थी अहीं आवे छे। तो आप श्री पन एक वखत आस्थणनी मुलाकात लेशो जेधी करीने आपनी बधी मनोकामना पोण थाई। गंपदी बाप्पा मोरिया।